Hi everyone, this is Anu and I am back again. आज हम एक नया structure सीखने वाले हैं. So guys, उससे पहले, how are you doing today? आज आप कैसे हैं? I hope you will be very good. I hope you will be fantastic. You must have enjoyed your holiday as it is 2nd of October. अगर यही question आप मुझसे पूछेंगे, So I am enjoying my life. एक हमारा नया तरीका है, आप अपने बारे में बोल सकते हैं. अगर आपको लगता है, आप अपनी जिन्दगी में मज़े कर रहे हैं, आप बोल सकते हैं, I am enjoying my life. जैसा कि मैं अपनी life enjoy कर रही हूँ, मैं बोल सकते हैं, I am enjoying my life. So guys, आप इसको भी बोलना start कर दीजे. Come to the point, point की बात करते हैं, but point की बात करने से पहले, हम कल की point की बात को revise कर लेते हैं, कल हमने दो structure सीखे दे, do not action, please action. मैंने कल आपको बोला था, कि आपको घर पर बैट कर अपने family members से बहुत सारे काम कराने हैं, बहुत सारे actions कराने हैं, हो सकता हो आपने किसी में order दिया हो, हो सकता हो किसी में आपने please भी बोला हो, जैसा कि आपने मुझसे बोला कि बाइट TV बन कर दो, हो सकता है, आपने बोला हो please turn off the TV, आपने मुझसे request की please turn off the TV, हो सकता हो आपने normally मुझसे बोल दिया हो, कि बाइट TV बन कर दो, तो आप simple सी language में बोलेंगे turn off the TV हो सकता हो आपने मना किया हो मुझसे कि भई TV बन मत करो तो आप बोलेंगे do not turn off the TV तो guys always remember जो हमारा action होता है जो हमारा काम हो रहा है वो हमें यहाँ पर लगा देना है structures भई रहना है structure में हमारा कोई change नहीं होना तो आपने मुझसे बोला कि market मज जाओ do not go to market भई आज market बंद है log down लगा हुआ market मज जाओ do not go to market जाना हमारा action हो गया go हमारा action हो गया जिसे हम बर्भू भी बोलते हैं शायर आपको grammar language आपने पढ़ी हो और grammar में आपने उसको बर्भू पढ़ा हो एक्षिन और वर्भ को हम एक तरीके से सेमी quantity में और सेमी लेबल पर हम मीज़र कर रहे हैं यहाँ पर प्रीज की बात करें आपने मम्मा से बोला रोटी बना दो प्लीज पर प्रफियार्दा चापाथी आपको बोल रहा है मम्मा आज पानी दे दो जड़ा प्लीज गिब मी वोटर यह दौनों आप प्रैक्टिस करें यूवल स्टार्ट स्पीकिंग त्वेंटी ट्वेंटी से Do not say, 20 sentences please say and trust you will start speaking English. यह आपकी tongue train कर देगी और आप English भी बोलना start कर देंगे. So guys, आज नए structure की जैसा कि हम बात कर रहे थे, हम अपनी life की बात कर रहे थे, बहुत सारे काम हम morning till evening जैसा कि हमने पहली class में भी बात की थी. बहुत सारे काम दिन चर रहे हमें हमारे involve होते हैं, बहुत सारे काम हम कर चुके होते हैं, बहुत सारे काम हम अभी कर रहे होते हैं. और बहुत सारे काम हम suggestion के लिए बोलते हैं, बहुत सारे काम हम दूसरों को बोलते हैं करने के लिए जैसा कि हमने सीख लिया, बहुत सारे काम हम request को involve करके बोलते हैं वो भी हमने please बोलना सीख लिया अभी हम बात करते हैं जो काम हम अभी अभी कर रहे हैं अभी अभी हम बहुत सारे काम कर रहे हैं शायद हो सकता हो आप वीडियो देख भी रहे हो so ऐसे ही बात करेंगे जब हम अपने बारे में बात करेंगे तो guys हमें हमेशा अपने लिए I का यूज़ करना है हमेशा हम कहीं पे भी कोई भी काम अपने बारे में introduce करेंगे वहाँ पे हम I का यूज़ करेंगे I और I के साथ हमेशा हम यूज़ करेंगे M लेकिन गाइज इसके साथ जब हम एम तभी situation में यूज़ करेंगे जब हम अभी की बात कर रहे हूँ मान लेते हैं मैंने आपको बोला कि मैं आपको अभी train कर रही हूँ तो मैं अपने बारे में बात कर रही हूँ I का यूज़ करेंगे I के साथ am I am action हमारा है training देना तो मैं आपको अपने बारे में बोलना है कि मैं तो वीडियो देख रहा हूँ आप बोलेंगे I am watching video कोई भी काम आपको अपने बारे में अभी की situation में ध्यान दखिए मैंने दो लाईने बोली हैं आपको कोई भी काम हम अभी की बारे में बात कर रहे हैं जो हम अभी कर रहे हैं और अपने बारे में बात कर रहे हैं भाहा हम I am का use करेंगे और हमारा structure होगा action में ing आपको action में ing involved कर देना है हमारा अभी का काम define हो जाएगा मान लेते हैं आप market जा रहे हैं मैंने आपको बोला आप कहां जा रहे हो तो आप अपनी situation बताएंगे I am action हमारा है go में हमने ing लगाया I am going to market आपने मुझसे बोला आप क्या कर रहे हो तो भाही मैं अपने बारे में बताओं तो मैं अभी लिख रहे हूँ I am writing आप हो सकता हो मुझे देख भी रहे हो I am watching you हो सकता हो आप study कर रहे हो I am studying कोई भी काम करना है आपके पापा ने बोला क्या कर रहा है आपको बोला है computer चला रहा हूँ I am operating computer हमें कोई भी structure को combine कर के नहीं बोला है do not का action do not action का structure बोल था जब हम दूसरों से काम करा रहे थे और नहीं करा रहे थे प्लीज का भी वहीता जो हम दूसरों से काम कर रहे थे और रिक्वेस्ट कर रहे थे यह structure है हमारे बारे में हम अपने बारे में बात कर रहे हैं I am action में ing आपको बहुत सारे action बहुत साई वर्प्स मिल जाएंगी जो आप पढ़ सकते हो बट फिर भी मैंने आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ यहां पर एक्शन लिखे हैं जो आपको हर वीडियो में मिलेंगे अगर आप यह एक्शन को प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको याद करन बने की भी जरूरत नहीं यह सबी एक्शन भेहिं हैं जो आप अपने बुक्स में पढ़ते हैं यह सबी एक्षन भेहिं हैं जो आपकी लाइफ में यूज होते हैं सब्सक्राइब कर चंटू क्या कर रहा है तो आप बता सकते हो मैं साइकल चला रहा हूंग तो आप बोलेंगे आपको हिंदी में तो सोचना ही नहीं है आपको डाल इंग्लिश में सोचना है हिंदी में सोचेंगे तो आपको ट्रांसलेशन करना पड़ेगा देखिए आएम राइड हमारा एक्षन हो गया एक्षन को उठाके हमने यहां पर लगा दिया उसके साथ आई एंजी लगा दिया राइडेंग सकलर आप तिव देख्रां Bakay पापने नंग्लिच लगाल दा बड़ क्या करण है तू मैं वह यहां वॉच्छी टीबफिए अप मांकल जा रहे हैं और से पूछ घा आ एँ जा अब वेक्षकम मांले से हंब आप इंग्लिच अक्टिस कर रहा हो आप रैक्टिस कहते हैं मम्मी उन्हें बोला भाई कौन सी लेंग्वेज बोल रहा है यह बोल सकते हो भाई मैं इंग्लिश बोल रहा हूं I am speaking I am speak बोलेंगे तो गलत हो जाएगा हमें action के साथ ingb लगाना है ध्यान रखिए I am speaking English कर्केट खेल रहे हैं कौन सा गेम खेल रहे हो भाई I am playing cricket बहुंबक कर रहा है कॉपी में लिख रहा है पता नहीं लिख क्या रहा है तो पापा ने आके बोल दिया भाई क्या लिख रहा है कॉपी में यह तो आप बोल सकते हो भाई मैं अपना homework कर रहा हूं I am doing my homework शूज पॉलिश कर रहे है, I am polishing my shoes फ्रेंड को कॉल लगा रहा हूं, फोन में आप कर रहे हैं और आप से आकर जंदली हमसे कोशन पुछ लगा रहा है क्या कर रहा है फोन में, यह लग दे फोन एक साइट को तो आप बोल सकते हैं कि पापा मैं फ्रेंड को कॉल लगा रहा हूं I am calling my friend प्रेस कर रहा हूं, कपड़ों पे प्रेस कर रहा हूं I am ironing the clothes पीजा खा रहा हूं, I am eating pizza चाए पी रहा हूं, I am taking tea This all are the actions आप घर पे बोलेंगे, घरवालों को भी अच्छा लगेगा आपको भी बोलने में अच्छा लगेगा and trust कि आपको लगेगा कि आपने English बोलना आज start भी कर दिया है So guys, अभी हम इसकी बात कर रहे थे, दिखिए हमने यहापे दो characters लिये हूए है एक है हमारा चिंटू, जो शायद जिंबी जाता हो और काफी दुबला पतला दिखाई दे रहा होगा आपको और एक हमारा गोलू जो शायद आपको बहुत जादा healthy दिखाई दे रहा हो इन दोनों की यह दोनों ही friends है चिंटू और गोलू दोनों best friends है और दोनों की लाइफ्स्टाइल अलग लग है आप देख सकते हैं दोनों का structure दोनों का life style काफी अलग लग रा है एक लग रा है काफी fit लग रा है और दूसरा लग रा है काफी healthy लग रा है तो यह दोनों ही अपने बादे में बताएंगे मान लेते हैं दोनों एक कॉफी शॉप पर मिलते हैं या मान लेते हैं किसी रास्ट्रों में मिलते हैं चिंटू अगोलू चिंटू क्या करता है अपनी मेन्यों वो उठाता है और वो खहता है मुझे कोल्डिंग लादे वो बता है इस्की समीं काफी ब horrory और कर ली है यहुछ भी आप एक्जेम्पल ले सकते हैं कोल्ड रिंग का ले ले रहे हैं गोलु कायेगा उसको भाई कोल्ड रिंग और मत कर तो वो यहां पर कौन सा स्ट्रॉक्चर यूज करेगा वो अपने लिए तो बोलनी रहा जो यह करेगा मैं केबल आपको एक्जामपल कन्फूजन क्लियर करने के लिए बोल रही हूं वो ओलेगा कि भाई कौफी मत आदर कर क्वोल कर लें डू नॉट और कौफी और कोल्ड रिंग दोनों ही सेंटेंज साह लगो गए और आपको बात करना भी आ गया है अगर रिक्वेस्ट करेगा कि भाई प्लीज मेरे लिए कॉफी ओर्डर मत करियों प्लीज दू नॉट ओर्डर कॉफी अब मान लेते हैं दौनोंने गोलू की बारी आती है गोलू से पूछा जाता है भाई तुझे क्या ओर्डर करना है उसने बोला भाई मैं तो पीजा करूंगा तो यह चिंटू इसको बोलता है भाई पीजा ओर्डर मत कर तो अल्रेडी है और पीजा अगर ओर्डर करेगा तो डैट विल भी हामफुल फो यू यह तो आपकी और भी ट्रांस्फोर्मेशन कर देगा वह आपको बोलेगा कि भाई डू नॉट ओर्डर पीजा पीजा ओर् स्थाना चाहिए उसको स्पी ना चाहिए प्लीज ऑर्डर शुप नोने रॉडर कर लिया एक निक ओरिंग कर लिचिंटू ने कोल्डर कर ली गोलु ने सूप लिया उनके अगे टेवल रखिये टेवल पर दौनों का जो ओर्डर किया हुआ वो आ गया अब गोलु ने क्या क मैं बताएगा हूँ I am taking soup और अगर चिंटू की बात करें तो चिंटू अपने वारे में क्या बोलेगा मैं cold drink पी रहा हूँ I am taking cold drink simple सा structure है अगर आप बोलेंगे आपको समझ भी आने लग जाएगा so guys अभी हमने जो बात किया हूँ केवल इसकी बात किया I am हमको केवल अपने वारें बताना है जो भी काम कर रहे हैं आप हो सकता हो इस टाइम बैठे हो आप वीडियो देख रहे हो वीडियो के साथ साथ आप डिनर भी कर रहे हो हो सकता हो आप लंच कर रहे हो हो सकता हो आप ब गुल सकते हैं I am speaking English I am going to market नाते टायम बोल सकते हैं I am taking a bath चाए पी रहा हूं I am taking tea पानी पी रहा हूं I am taking water खाना बना रहा हूं I am making food भाई अभी बिस्तर लगा रहा हूं बिस्तर साफ कर रहा हूं I am cleaning the bed room साफ कर रहा हूं I am cleaning the room आपको क्या करना है देखिए नीचे मैंने लिखा इस्पीक 20 टाइम्स आपको 20 एक्षिंस ऐसे बताने है जो आप अभी कर रहे हो पूरा दिन में आप 20 टाइम्स बोल सकते हो कि आप अभी-अभी क्या कर रहे हो अगर आप इंग्लिश बोलना चाहते हैं आपको करने ही पड़ेगी स्ट्रक्चर सा आपको समझाए जा सकते हैं सिखाये जा सकते हैं बट स्पीकिंग आपको खुद करनी है तंकी ट्रेनिग आपको खुद करनी है तो गाइस दिस अल अब टुदेश क्लास अभी आगे आप देख रहे होंगे दो चीजे मैंने एक्स्पेइन नहीं किया है तो आप कन्फ्यूज ना हो यह हम कल की क्लास में बात करेंगे तो दिस अल अब टुदेश क्लास actions को पढ़िए याद करिए और practice करिए अगर आप कुछ गाम नहीं भी कर रहे हैं घर पे ही हैं पूरे दिन कुछ भी नहीं कर रहे हैं फिर भी मैंने examples के लिए आप er actions के लिश्ट के लिस्ती हुई है इन actions को आप बोलना स्टार्ट करिए और आपको मन मन में नहीं बोलना है ऐसा नहीं है कि आपने मन में बोला यह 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 देखके पढ़ लिया ऐसा नहीं करना है आपको आपको बोल कर आपकी अवाज शामने वारे को सुनाई देनी चाहिए आपको तेज बोलना है और आपको इसको प्रैक्टिस करना है So guys I hope this is enough for today इतना ही काफी है आने वाले स्ट्रक्चर्स हमारे और भी एक्साइटिंग होने वाले है So that's all for today Thank you so much Keep watching our videos Thank you